UGC NET Urdu paper unit seven मगरबी तनकीद अफलातून। चार सौ चौबीस क़ब्ल मसीह ता तीन सौ चवालीस क़ब्ल मसीह। चार सौ चौबीस क़ब्ल मसीह में पैदाइश और तीन सौ चवालीस क़ब्ल मसीह में उनका इंतकाल हुआ था। नामवर यूनानी फ़लसफ़ी अफलातून का ज़माना हज़रत ईसा से लगभग चार सौ साल पहले का ज़माना है। वो सुकरात का शागिर्द और अरस्तू का उस्ताद था। अफलातून शायर था, लेकिन शायरी से मायूस होकर आखिरकार फ़लसफ़े की तरफ मुतवज्जह हो गया। तनकीद के फ़न पर उसने कोई मुस्तकिल किताब नहीं छोड़ी, लेकिन मकालमात अफलातून में ऐसे इशारे मौजूद हैं जिनसे उनके तनकीदी नज़रियात आसानी के साथ मुरत्तब किए जा सकते हैं। इन मकालमात में जमहूरिया और कानून ख़ास तौर पर अहम है। अफलातून ने एक जगह कहा है कि शायरी का ज़माना रुख़्सत हुआ, अब फ़लसफ़े का ज़माना है और फ़लसफ़ा ही इल्म सदाक़त का सरचश्मा है। यही नहीं बल्कि उसने अपनी तमाम नज़्मों को जला डाला और जब उसने एक मिसाली रियासत का तसव्वुर पेश किया तो शायरों को उस से शहर बदर कर दिया। इसलिए ये नतीजा निकाल लिया गया कि वो शायरी का दुश्मन था। लोग भूल गए कि वो ख़ुद शायर था और आला दर्जे की शायरी का कदरदान। वो उस शायरी को नापसंद करता है जो अखलाक को ख़राब करे, अवाम के पस्त जज़्बात को भड़काए, बदतहज़ीबी और बदमज़ाकी की इल्म दे। सिडनी कहता है कि अफलातून का एतराज़ शायरी पर नहीं बल्कि पस्त और गैर अखलाकी शायरी पर है। अफलातून के ज़माने में ये ख़याल आम था कि शायरी किसी शऊरी कोशिश का नतीजा नहीं, कोई ग़ैबी ताकत शायर से ये काम लेती है। शायर जब शेर कहता है तो वो अप, वो अपने आप में नहीं होता बल्कि उस पर जज़्ब की कैफ़ियत या जुनून का आलम तारी होता है। इस खुद फरामोशी इस इस खुद फरामोशी के आलम में वो कुछ भी कह गुज़रता है, देवी देवताओं की तौहीन करता है और इंसानी जज़्बात में तहज़ीब के बजाय हैजान पैदा कर देता है। ड्रामे से अफ़लातून इसलिए बेज़ार है कि ड्रामे के ज़्यादातर किरदार बुज़दिल, बदमाश और मुजरिम होते हैं। ड्रामा निगार ड्रामा लिखते वक्त अपने आप को उस उन किरदारों में जज़्ब कर देता है और जब ड्रामा पेश किया जाता है तो देखने वालों का भी देखने वालों का भी यही हाल होता है। वो भी ख़ुद को उन किरदारों के सांचे में ढाल लेता ढाल लेना चाहते हैं। अफ़लातून अलमिया के नस्वानी किरदारों को ख़ास तौर पर मज़म्मत करता है क्योंकि ये औरतें अमूमन इश्क लड़ाती, रोती बसारती या लड़ती झगड़ती नज़र आती हैं। तरबिया के किरदारों को सस्ता को सस्ता मज़ाक पर बर्बाद कर देता है। तरबिया की एक बात अलबत्ता अफ़लातून को पसंद है, वो ये कि जब हम किसी की कमज़ोरी पर हंसते हैं तो वो भी समझ लेते हैं कि उस कमज़ोरी से हमें बचना चाहिए। मतलब ये कि अफ़लातून शायरी से अख़लाक़ी तालीम का काम लेना चाहता है। अफ़लातून उस शायरी का हामी है नहीं जिससे सिर्फ़ मुसर्रत हासिल हो। उसके नज़दीक शायरी का असल काम ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। ये मकसद इसलिए हासिल हो ये मकसद इस तरह हासिल हो सकता है कि शायर और ड्रामा निगार ज़िंदगी को वैसा न पेश करे जैसी कि वो है, बल्कि इस उस तरह पेश करे या दिखाए जैसा कि उस उसे होना चाहिए।
जो किरदार पेश किए जाएँ वो मिसाली हो ताकि अच्छे किरदारों की नकल करने वाले भी अच्छे हो जाएँ। अब ये बात वाज़ेह हो गई कि अफ़लातून मुअल्लिम अख़लाक़ था और चाहता था कि शायरी और ड्रामा आला अख़लाक़ की तालीम दें। आला और अख़लाक़ी शायरी का कदरदान होने के बावजूद अफ़लातून शायरी और मुसव्वरी को फ़लसफ़े से नीचे सतह नीची सतह पर रखता है। उसे शिकायत है कि शायरी शायर जज़्बात को तोड़ मरोड़ के और मुसव्विर रंगों को ख़लत मलत करके पेश करते हैं और दोनों नकल की नकल करते हैं। अफ़लातून अपने नज़रिया नक़ल नज़रिया नक़ल को एक पलंग नज़रिया नक़ल को एक पलंग की मिसाल से वाज़ेह करता है, जिसकी असल मिसाल ख़ुदा के दीन में महफ़ूज़ है। बढ़ई पलंग बनाता है तो उस शक्ल की नकल करता है। इस तरह उसकी नकल असल से एक कदम दूर होती है। मुसव्विर पलंग की तस्वीर बनाता है तो वह बढ़ई की नकल की नकल करता है, जो गोया असल से दो कदम दूर और बेवक़ात होती है। यही हाल शायरों शायरी का है। अफ़लातून शायरी को तीन हिस्सों में तक़सीम करता है। तीन हिस्सों में बयानिया शायरी, ड्रामाई शायरी बयानिया शायरी, ड्रामाई शायरी और रज़मिया शायरी। और उसका ख़याल है कि आखिरी दो में नक़ाली का उंसर ज़्यादा होता है। शायर और मुसव्विर के यहाँ अफ़लातून को एक और बात मुश्तरक नज़र आती है, वो ये कि दोनों की तख़लीक़ात ठोस नहीं होती बल्कि मौहूम अक्स पेश करती हैं।
इसलिए दोनों हकीकत से कमतर दर्जे की होती है। Aflatoon फ़न को एक जानदार शय तस्लीम करता है। जिस तरह जिस्म सर और पैर रखता है, उसी तरह एक फ़न पारे में आगाज़, वस्त और इंतहा होते हैं, जो आपस में गहरा रब्त रखता है। Aflatoon मश्क और मुताले को अहमियत देता है और उस फ़न को कदर उस फ़न की कदर करता है जिसमें मेहनत हो।